गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स हाव अर्यू आई वोप आप सभी अच्छे होंगे आज का हमारा टॉपिक है लीव्स ठीक है आपने डिफरेंट टाइप्स की लीव्स देखी होंगी ठीक है यह मैं आपको इस्ट्रक्चर के द्वारा समझा रही हूँ यह देखिए यह लीव्स है यह कुछ लीव्स है जो देखने में इस तरीके की होती है और आपकी बुक में भी इस्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा ओके देखिए यह है मैंगो की लीव आपको देख रहा होगा शायर यह है नीम लीव्स और यह है बनाना लीव्स और एक यह जो मैं आपको दिखा रही हूँ यह है देखिए ग्वावा ठीक है अमरूत की पत्ती mostly सभी में देखे होगी लीव्स पत्ती यह पौधे की जो पत्ती होती है वो क्या करती है भोजन बनाती है इट हैल्स प्लांत्स डु सर्वाइब और यह पधे को सर्वाइब करने में हैल्फ करती है दा वाटर एंड Nutrients were taken in by the roots और ये जड़के द्वारा क्या लेती है Nutrients पॉस्थिक तत्प ठीक है और water लेती है Then the water moves upward through the stem to the leaves और ये क्या करती है water को कहा तक ले कर जाती है पत्तियां कहा तक stem तक ले कर जाती है The leaf takes on light पत्तियां सूरे के प्रकाश लेती है and carbon dioxide from the air और carbon dioxide को क्या करती है air के द्वारा and convert the nutrients to plant food और nutrients को convert कर देती है पॉधों के लिए भोजन बनाने में This process is called photosynthesis ये process या ये प्रक्रिया photosynthesis कहलाती है photosynthesis के जो process है मैं आपको पहले भी explain कर चुकी हूँ एक बार और रिपीड कर देती हूँ देखिए पॉधों की हरी पत्तियों के द्वारा सूरे के प्रकाश की उपस्थिती में भोजन बनाने की प्रक्रिया प्रकाश, sensation या photosynthesis कहलाती है we eat the leaves of some plants है कुछ पॉधों की पत्तिया खाने के रूप में भी उस करते हैं या खाते हैं such as lettuce and spinach leaves are also called the kitchen or food factories of the plant कुछ पत्तिया है वो क्या कहलाती है रसोई घर कहलाती है या खाने की factory कहलाती है because they make food for the entire plant क्योंकि वो क्या करते हैं कौधे के लिए भोजन बनाती है leaves are of different shapes and size और जो पत्तिया है उनकी आकरती बहुत अलग-अलग प्रकार की या विभीन प्रकार की होती है okay childrens यदि आपको कोई भी doubt हो तो आप clear